देहली की शानदार और आसान रेसिपीस के लिए सबस्क्राइब करें शान दिल्ली को और हमारी रेसिपीस को सबसे फैदर देखने के लिए बैल आइकन को दबाएं आज हम बनाएंगे बीन्स और केरट और पनीर की मिक सबसी जो की बहुत ही अच्छी लगती है और रेस्टों टो में ये सबजी बहुत शौक से हम अपनी थालियों में मगाते हैं और इस सबसी खाने में बहुत अच्छी है और इसमें ज्यादा मसाले इस अच्छी कर दो आखिएगे 100 गराम गाजा जैने यह बहुत बारी पीसिस में अच्छी रिए और इतनी बारी हमें यह पौनीर के टुख़े हमने इसके काट लिए हैं को एक बाड़ा प्याज हमने चॉप कर लिया है यह देखे हैं और दो मीडियम साइज के टमाटा हमने ही द्यूआ ह और इसमें हमने एक हरी मिर्च भी पीछ लिए है इसमें मिर्च नहीं डालेंगे यह चोप लिए यह दा चमब जीरा है जो तेल गरम होने के बाद नहीं हुआ अधा चमब धन्या पाउड़ा आदा चमब छोटा चमब आदी लाल मिर्च हल्दी चोटा चम्मच और नमक स्वादा नुसार आईए हम अपने कुगल की तरफ चलते हैं इसमें हमारा तेल गरम हो चुगाए इसमें हम जीरा डाल चुके हैं इसमें डाल लेंगे हम अपना मसाला पॉल लेंगे मसाला हमारा अच्छे से बूल लेंगे इसमें नहीं डालेंगे अब गाजर और इन दोरों चीजों को डाल के अच्छे से बूल लेंगे हम पनीर नहीं डालें और ना हम पनीर दालेंगे हमसिते अर्ट इसमें छाजिती यह मारी में में ऑन्तुट रगाएंगे और उसी की प्रेशर में होने देंगे उसके बार अम पनीर डालें इसमें यह चम्चिये आफे दालीं चेपी निलगे ऊफाइए लोगा पाइए ऐसमें बिल्ग भी पलुद नरी बड़ियंगे और दो चल शड़nah games सिम गयस पर दो सीडी से प्राइब आचुकी पाइल एंगे चाहिए जब देखिए यह देखिए यह देखिए यह देखिए सबसी त्यार है लेकिन हमने नहीं दाला ता जब देखिए पानी तली में दिखाई दे रहा है थोड़ा दोड़ा भी इसमें पनी डालेंगे गैस का फ्लेम ओन करेंगे हैं अब इसे हम परोसेंगे देखिए पनीर के सबजी हमारी तैयार है विल्कुल जिसमें हमने फलियां और गाजर और पनीर की जो हमने मिक्स सबजी बनाई है यह बहुत ही अच्छी लगती है बहुत ही आपको पसंदागी चाबल के साथ पराटों क साथ आप इसे खा सकते हैं और यह बहुत अच्छी लगती है हमें दौाओं में याद रखिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए अल्लाहाफ़ आफ़ेजिए